हाय गाइस, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मटर आलू की रेसिपी जो कि अक्सर सर्दियों के मौसम में मिलती है और ये सभी को बहुत पसंद आती है। सर्दियों के मौसम में ये सबकी फेवरेट होती है और आप जब मेरे इंस्ट्रक्शंस फॉलो करके बनाइएगा तो आप इसके फ़ैन हो जाइएगा। बिल्कुल आपको बावर्ची और ढाबे की याद आ जाएगी। मैं इसे आज प्रेशर कुकर में बनाऊंगी तो बहुत ही ज़्यादा लेंदी नहीं है, बहुत ईजी है इसे बनाना। बिल्कुल पाँच मिनट में ये बनके तैयार होती है और बहुत ही बेसिक इंग्रेडिएंट के साथ ये बन जाएगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो मटर आलू बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे मटर लिया है जो कि मेज़रमेंट में हाफ़ के जी है। मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और इसी के साथ मैंने आलू लिया है जो कि दो मीडियम साइज़ के आलू लिए है। मैंने उसे काट लिया है, अच्छे से वॉश कर लेना है और इस तरीके से इंचेस में काट लेना है। आपको बहुत ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा, थोड़े मोटे रहने दीजिएगा। अब एक प्रेशर कुकर लेंगे और डायरेक्टली अपने मटर आलू को इसमें कुक कर लेंगे। तो प्रेशर कुकर को गर्म होने के बाद थ्री टेबल स्पून के करीब तेल ऐड करेंगे। दो लार्ज साइज़ के प्याज को मैंने चॉप कर लिया था, इसे ऐड करेंगे। फिर कुछ गरम मसाले इसमें शामिल कर लेंगे। तो मैंने चार लौंग लिए हैं, चार पाँच इलायची ले लेने हैं, छोटी इलायची, एक इंच की टुकड़ी दालचीनी ले लेनी है और दो तेज़पत्ता मैंने इसमें शामिल किया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। प्याज को बहुत ज़्यादा आपको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस लाइट पिंक करना है। तो दो से तीन मिनट तक इसे आप हाई फ्लेम पर कुक कर लेंगे और आप देखेंगे इस तरीके का जब आपका प्याज थोड़ा सा लाइट पिंक हो तो कुछ मसाले इसमें शामिल कर लेंगे, कुछ ड्राई मसाले। तो मैंने यहाँ पर लिया है हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, इसी के साथ जाएगा वन टेबल स्पून लहसुन और अदरक का पेस्ट, साथ ही में जाएगा वन टेबल स्पून के करीब नमक, साथ ही में जाएगा काली गोल मिर्च जो कि हाफ टेबल स्पून है, इसी के साथ जाएगा हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर। फ्लेम को आप लो करके सारे ड्राई मसाले इसमें शामिल कीजिएगा। प्याज ब्राउन नहीं होनी चाहिए, नहीं तो फिर आपकी ग्रेवी ब्राउन हो जाएगी। तो बस इस तरीके से हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें शामिल कर लेंगे। मैंने हल्दी डाला था वन टेबल स्पून के करीब और इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ा सा पानी इसमें शामिल करेंगे। बस तीन से चार मिनट तक इसे चलाते हुए आप भून लीजिएगा हाई फ्लेम पर। मेरे मसाले भुन चुके हैं और तेल भी सरफेस पे आ चुका है। तो अब इस पॉइंट पर हम जो मटर है उसको शामिल कर देंगे कुकर में। वैसे तो मटर जब फ्रेश होती है तो गलने में थोड़ी टाइम लेती है, लेकिन जब आप प्रेशर कुकर में इसे बनाएंगे तो एक से दो विसल में ही ये पूरी कंप्लीट हो जाएगी, एकदम कुक हो जाएगी। तो साथ ही में डालेंगे हम आलू, थोड़े से मिक्स कर देंगे मटर के साथ, सारे मसालों के साथ। और फिर मैं इसमें डालूंगी टमाटर। अगर आप चाहें तो इसे बारीक काट के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसे रफली चॉप करके ही डाला है। ये एक टमाटर है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे एक बार। लास्ट में आप थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे ताकि जो मसाला वगैरह है वो नीचे चिपके नहीं, और इसके लिड को हम कवर कर देंगे। दो विसल आने तक आप इसको कुक कर लीजिएगा हाई फ्लेम पर। फ्लेम को टर्न ऑफ कीजिएगा और गैस खुद ही रिलीज़ होने दीजिएगा। आप तुरंत ही कवर मत खोलिएगा, तकरीबन दस मिनट तक इसे ठंडा होने दीजिएगा, फिर ही आप इसके लिड को खोलिएगा। तो एक बार मैं इसे खोल कर चेक कर लेती हूँ।
मैंने दो प्रेशर आने तक इसको कुक किया था, फिर इसके फ्लेम को टर्न ऑफ किया था और गैस खुद ही रिलीज़ होने दिया था। फिर मैं इसकी लिड को खोल कर देख रही हूँ तो हमारे मटर आलू एकदम तैयार है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और लास्ट स्टेप आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा, इसी से जो हमारी सब्ज़ी है वो बहुत ही बेहतरीन बनती है।
आप हल्के हाथों से आलू को थोड़ा थोड़ा तोड़ दीजिएगा और ये जो मटर है उसे इस तरीके से आप हल्के हाथों से मैश कर दीजिएगा साइड पे और अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिएगा। अगर आपको भुनी हुई सब्ज़ी पसंद है तो आप इसे हाई फ्लेम पर जितनी भी एक्स्ट्रा पानी है उसे ड्राई कर लीजिएगा और इस तरीके से सब्जियों को मिक्स कर दीजिएगा। ये देखिए कितनी बेहतरीन और कितनी ज़बरदस्त लग रही है ये सब्ज़ी, बहुत टेस्टी बनती है। आप एक बार इस तरीके से बनाइएगा और सब्ज़ी को लास्ट में अच्छे से मैश करते हुए आलू को तोड़ दीजिएगा। बहुत ही गाढ़ी सी हमारी सब्ज़ी बनके तैयार होती है। तो ये हमारी matar aloo tamatar ki sabzi बनके तैयार है। चलिए इसे गरम गरम ही सर्व कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं ये कितना ज़बरदस्त बन के तैयार हुआ और दिखने में भी कितना टेम्पटिंग लग रहा है। आप इसे लंच बॉक्स में दे सकते हैं, आप सफ़र पे जा रहे हैं तो आप इसे ज़रूर से बनाकर अपने टिफ़िन में रख सकते हैं। बहुत टेस्टी बनती है। ऊपर से गार्निशिंग करेंगे थोड़े से धनिया के पत्ते के साथ। वैसे आप डिनर और लंच में तो इसे ज़रूर बना सकते हैं इस तरीके से। बहुत ईजी है इसे बनाना, बिल्कुल भी टाइम टेकन नहीं है।
बहुत ही ईजी है इसे बनाना। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त लगती है, आप उंगली चाटते रह जाइएगा, इतनी ज़बरदस्त सी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। तो उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल Tasty Meals Hindi को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा विद बेल आइकन और अपने फीडबैक्स दीजिएगा कि आपकी matar aloo ki sabzi कैसी बनी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। Take care to all of you. Bye.